Hello friends, digital market land में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पढ़ेंगे Finance मैनेजमेंट, FM जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। तो आज सबसे पहले हम यही पढ़ेंगे कि Accounts और Finance में difference क्या होता है। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि Finance और अकाउंट सेम है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे देती हूँ। अगर किसी की जॉब लग जाती है एज आ कि आप ट्रायल बैलेंस या बैलेंस को मैच करो या बैलेंस शीट मैच करो या PL बनाओ, तो वो सोचता है कि मैं Finance फील्ड में हूँ, जबकि ऐसा नहीं है, ये Accounts फील्ड है। अगर आप सोच रहे हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं या आप 12th के स्टूडेंट्स हैं, और अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं अगर ऐसा काम करूँगा तो मेरी Finance की फील्ड है, और आप MBA कर रहे हैं, आपसे कोई पूछे, सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है अगर आपने ग्रेजुएशन कर ली, चलो BBA कर ली या BCom कर ली, ठीक है, उसके बाद आप MBA करते हैं। MBA में आपने पूछा, किसी ने पूछा कि आपको क्या चाहिए, Finance चाहिए, marketing चाहिए, और आप कहेंगे Finance चाहिए। क्यों Finance चाहिए? क्योंकि मुझे ट्रायल बैलेंस मैच करना और बैलेंस शीट मैच करना बहुत अच्छा लगता है। बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, क्यों फिर MCom क्यों नहीं करी अगर यही करना था तो। फ्रेंड्स, तो Accounts में और Finance में difference पता होना चाहिए फॉर your career कि आप किस करियर, आपको सबसे पहले पता चल जाएगा आपको इंटरेस्ट किस में है। अगर आपको बैलेंस शीट में है तो MCom करो। MCom में आपको मोस्टली यही फील्ड्स मिलेंगी, या आप जैसे कुछ और इस तरह के प्रोग्राम्स होते हैं, इस तरह के डिग्रीज होती हैं, इस तरह के लोग। Finance की अलग है क्योंकि Finance अलग है अकाउंट से। वही चीज़ मैं आपको बताऊंगी क्यों अलग है, कैसे अलग है। Accounts में क्या होता है, हम रिकॉर्ड करते हैं, समराइज करते हैं और प्रिपेयर करते हैं फाइनल Accounts. क्या है देखो, तुमने खर्चा करा और तुमने बदले में कुछ लिया, मतलब तुमने 5 रुपये सपोज करो खर्च किए और टॉफ़ी खरीद ली, ठीक है, और मम्मी ने क्या करा, तुम्हारे रिकॉर्ड पर डाल दिया कि आज ये खर्चे में 5 रुपये टॉफ़ी की, ठीक है। ये मम्मा ने क्या करा, रिकॉर्ड कर ली जो एंट्री हुई है। सेम है, ऐसा ही बिजनेस की है तो कोई और ट्रांजेक्शन होगी, कुछ और चीज़ ली होगी। अगर घर की बात करें तो राशन का सामान आ गया, आपने कुछ छोटी मोटी वैसे चीज़ खरीदी तो वो चीज़ रिकॉर्ड हो गई है, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ये तो हमारी हो गई जनरल एंट्री कि तुमने करा और तुमने टॉफ़ी खरीदी, तुमने 5 रुपये खर्च करे, तो हम बता देते हैं कि टॉफ़ी is to हमारा कैश क्या है ना, जो आता है वो ऊपर और कैश नीचे चला जाता है, कैश जा रहा है तो। उसके बाद हम लोग लेजर बनाते हैं। लेजर क्या होता है, पर्टिकुलर बुक्स हो जाती हैं वो एक चीज़ की, जैसे लैंड एंड बिल्डिंग की एक अलग, स्टॉक की अलग अकाउंट हमने बना दी। उसके बाद हम बनाते हैं ट्रायल बैलेंस, जिसमें हमें डेबिट और क्रेडिट मैच करना होता है। अब क्यों नहीं करें हम, अगर मेरे पास 10,000 रुपये हैं, 10,000 रुपये हैं और अगर मैं 5,000 रुपये की शॉपिंग कराई तो मेरे पास 5,000 है अभी कैश के फॉर्म में, और 5,000 की मैं शॉपिंग कराई तो 5,000 की शॉपिंग कर आई हूँ, वर्थ है उस कपड़े के 5,000 रुपये जो भी मैं शॉपिंग कर कर आई हूँ या कहीं मैंने इन्वेस्ट करे तो वो चीज़ 5,000 रुपये। तो अगर हमने कोई खर्चा करा है, हमें कुछ आया, वो चीज़ बराबर है, मेरे पास पैसा इतना था, ठीक है, और हमें कुछ नहीं मिलता, हम बहुत सोचते हैं नहीं यार नहीं यार नहीं यार, तो हम सोचते हैं ना चलो सस्पेंस अकाउंट में डाल देते हैं। उसके बाद फाइनल अकाउंट में आपके आते हैं PNL, trading, PNL, balance sheet, ये सब फाइनल Accounts में आती है। इसमें आप लोग ट्रेडिंग में डाल देते हो कि मेरा इतना मेरे पास ओपनिंग स्टॉक था, इतना क्लोजिंग। पढ़ेंगे ये चीज़ हम Accounts कैसे बनाते हैं, कैसे ट्रेडिंग PNL बनाते हैं, ये हम आगे पढ़ेंगे। ये बुक कीपिंग इसको हम कह देते हैं क्योंकि हम इसमें अपने चीज़ें स्टोर करके रख रहे हैं ना कि आज हमने ये खर्चा करा, आज हमने ये करा और हमने कल ये करा था, ये सब हमने स्टोर करी। बिजनेस ट्रांजेक्शन, इसमें हम कोई भी ट्रांजेक्शन मेजर कर सकते हैं। अगर आप घर का बना रहे हो तो हम लोग घर की ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, बिजनेस का बना रहे हो तो हम बिजनेस की ट्रांजेक्शन कर रहे हैं। हम इसमें कोई भी ट्रांजेक्शन करनी है, ट्रांजेक्शन है मिलने का। तो Accounts क्या करता है, सिंपल जो चीज़ हो चुकी है, जो होने वाली, ये एस्टिमेट नहीं करता कि तुम्हें इतना हमें कुछ करना है, जो चीज़ हो रही है उसको रिकॉर्ड कर देता है। और कंपनी वाले ये पूछते हैं भैया तुझे इतने पैसे देते, मेरे इतने पैसे खर्च हुए, पर वो मैच क्यों नहीं हो रहा। वो दिखेगा कि उसने कहाँ चीज़ें नहीं रिकॉर्ड करी और कहाँ उसने कुछ चीज़ ज़्यादा रिकॉर्ड कर दी है, ज़्यादा अमाउंट डाल दी, जिससे उसका जो बैलेंस है वो मैच नहीं हो रहा है। अब देखो इसको हम कलेक्शन ऑफ डेटा प्रोसेस करते हैं। एक तरह से हमारे पास कलेक्शन ही तो है, इंफॉर्मेशन ही तो आ रही है, ये हमने इकट्ठा किया और हम बाद में अगर देखेंगे तो हम देख सकते हैं कि हमने इतना पिछले साल या हमने पिछले मंथ हमने स्टेशनरी पे इतने रुपीस खर्च करे हैं, ठीक है, हमने डेटर्स को इतने बाद पेमेंट हमें मिली है, जो भी हम उसको कह सकते हैं, ठीक है। Dealing with accurate record and reporting, accurate आज की घटना आज, ऐसा तो नहीं है ना, हम लोग करते हैं ना कि आज ही हो गया रिकॉर्ड कर लेते हैं, इसलिए रखते हैं हम, अपॉइंट करते हैं। तो मेनली इसको जो काम है, जो मेनली Accounts जो है वो सिंपल आपकी चीज़ों को रिकॉर्ड करता है, ये काम। पर finance is different. Finance में क्या होता है, is a management of flow of fund through an organisation. देखो इसमें क्या है, हम लोग को अब बहुत सारी कंपनी है सेटअप करना चाहती हैं, ठीक है। बहुतों के पास फंड होता है, बहुतों के पास नहीं होता, किसी पास खाली प्लान है, फंड कहीं और से वो अवेलेबल करना चाहता है, कुछ भी करना चाहता है, तो उसमें हम कहते हैं प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड, मतलब बाहर से या कहीं से, बाहर बैंक हो गया, कहीं से भी आपको फंड लेना, प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड, और उस फंड को इस तरह से लगाना जिससे कम इनपुट में ज़्यादा आउटपुट आए। ध्यान से, कम इनपुट में ज़्यादा आउटपुट आए। फ्रेंड्स हम कहाँ थे? Procurement of fund. Procurement of fund मतलब मैं बाहर से, मार्केट से पैसे को लेना। अब मैं कह रही हूँ मेरे पास तीन फॉर्म है, तीन ऑप्शन है जिसको मैं कह सकती हूँ। बस इक्विटी है, डिबेंचर है और आपके प्रेफरेंस शेयर्स है। तो मेरे को ये करना है कि मैं कितने प्रपोर्शन में किसको उठाऊँ, ठीक है, कितने प्रपोर्शन में किसको उठाऊँ। अब जैसे इसका एग्जाम्पल ले लेती हूँ मैं। अगर मैंने इक्विटी ली, ठीक है, इक्विटी ली तो वो मेरा शेयर होल्डर बन गया, पार्टनर ने ले ली या उसका कम शेयर कर दिया, तीन चार पार्टनर कर दिए, तो हम साथ में कोई पैसा मांगना वाला नहीं है, किसी को इंटरेस्ट नहीं देना, ठीक है। और एलोकेशन ऑफ फंड, उस फंड को मैं इस तरह से लगाऊं कि मेरा कम इनपुट में ज़्यादा आउटपुट बैठे। तो Finance में एक use of information provide by the accounting system, जो अकाउंट सिस्टम में हम यूज़ करते हैं इंफॉर्मेशन जो मिलती है उससे Finance बनाते हैं। जैसे मैंने कहा, उसने कहा इतने पैसे हैं आपके पास, मेरे पास इतनी यूज़ है, मेरे पास मशीनरी इतनी है, तो मैं लगाऊंगा अच्छा हम इस मशीनरी को ऐसे यूज़ कर सकते हैं, हम लोग ये कर सकते हैं, या हम ऐसा आउटपुट ले सकते हैं, जो प्रोडक्शन मैनेजमेंट वाला काम भी आ जाता है इसमें, ठीक है। To make decision with respect to inflows and outflows, जो भी हमने देखा कि इनफ्लो में इतना कम कितना लूँ जिससे मेरा आउटफ्लो बढ़ जाए। ऑब्जेक्टिव उसके अचीव करने होते हैं, डिसीजन मेक करना होता है। जैसे अब मैं एलोकेशन की बात कर देती हूँ, मैंने एक एग्जांपल दे देती हूँ आपको। एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज क्यों इंपॉर्टेंट है। मेरे को एक शर्ट बनानी है, शर्ट क्या, मेरे को एक नहीं, मेरे को मेरे शर्ट की फैक्ट्री है, मेरे को शर्ट का ऑर्डर मिला। अब मैंने क्या कर दिया, अपने सारा के सारे पैसे क्लॉथ खरीदने में लगा दिए, उसका कपड़ा खरीदने में लगा दिए, तो मेरी शर्ट बन पाएगी? नहीं बन पाएगी, क्योंकि ना मेरे पास बटन है, ना मेरे पास एम्प्लॉयज़ है, ना मेरे पास स्टिचिंग का है। और अगर चलो मैंने सबको ध्यान में रखा, दो एम्प्लॉयज़ रख लिए पर कपड़ा ज़्यादा खरीद लिया क्योंकि मुझे लगा कपड़ा ज़्यादा है और ये बटन वगैरह कम पड़े और मैंने एस्टिमेट नहीं करा, बस मैंने ऐसे ही लगा लिया, तो मे भी वो कुछ चीज़ कम पड़ सकती है, मे भी एम्प्लॉय कम पड़ जाए, मे भी आपने बटन कम मंगवाए हों, मे भी आपने थ्रेड्स कम मंगवाए हों, जिसकी निडल होती है वो कम मंगवाई। तो हमें प्रॉपर एनालाइज करना है कि कौन सी चीज़ कितनी यूज़ हो सकती है। देखो थोड़ा बहुत कम ज़्यादा तो हो सकता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कोई एग्जैक्ट वैल्यू ले ले, नहीं इतना ही कपड़ा बचेगा, ऐसा नहीं है। बट हम इस प्रपोर्शन में लगाएं कि इतना एनालाइज करें कि हमारा थोड़ा सा ही या थोड़ा सा ज़्यादा या थोड़ा सा कम ही रहे। ऐसा नहीं है बहुत क्वांटिटी में कि मैंने कपड़ा कपड़ा खरीद लिया बहुत सारा और बटन्स मेरे पास बहुत रेयर है, मतलब 50 शर्ट्स पर हो पाएंगे और मेरे पास ऑर्डर 200 शर्ट का है, ऐसा ना हो। उसको एस्टिमेट करके प्रॉपर एनालाइज करके हम लोग को ये डिसीज़न लेना होता है जिससे हम इफेक्टिवली अपना प्रोडक्शन कर पाएँ। ये difference था Accounts और Finance में। Accounts सिंपल रिकॉर्ड करता है, कुछ नहीं करता, उसको कोई काम नहीं एनालिसिस का, वो कुछ नहीं कहता, वो जितनी ट्रांजैक्शन होती है वो रिकॉर्ड करता जाता है और एट the end वो बैलेंस शीट मैच करके ये दिखाता है कि भाई ये आपने खर्चा किया, उससे कंपनी को पता चलता है कि हमने इतने साल करा है, मे बी उससे Finance यूज़ कर सके, हमने नहीं, स्टेशनरी का हमने पिछली बार बहुत ज़्यादा यूज़ कर लिया था तो मे बी हम इसको थोड़ा सा अब कम करेंगे, और कैसे कम करेंगे वो सब डिसीजन लेता है Finance वाला कि मशीनरी हमने दो खरीद ली है बट उसका आउटपुट नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है। Accounts का काम खाली रिकॉर्ड करना है कि भैया आपने इस साल इतनी मशीनरी खरीदी, इसका इतना डेप्रिसिएशन लगा दिया मैंने, इसका ये चीज़ कर दी, यहाँ पे इसको स्क्रैप में बेचे तो स्क्रैप वैल्यू आ गई इतनी तुम्हारी इतनी। ये सब चीज़ें कौन करता है? Accounts वाला रिकॉर्ड कर रहा है सिंपल वो, और फिगर्स दे रहा है जो हेल्प आती है Finance डिसीजन के लिए। अब हम बात कर रहे हैं कि फंक्शन क्या होते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के। बहुत चीज़ें तो तुम्हें समझ भी आ गई होंगी कि Finance मैनेजर के डिसीजन क्या होता है। सबसे पहले तो दो तो तुम कभी नहीं भूलोगे, प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड और एलोकेशन ऑफ फंड लेना और उसको इस तरह से लगाना जिससे हमें मैक्सिमम आउटपुट ये मिले और अच्छा आउटपुट मिले, इफेक्टिवली मिले, इफिशिएंटली मिले, ठीक है। प्रॉफिट प्लानिंग, प्रॉफिट प्लानिंग देखो हर एक बिजनेस का एम होता है, ये तो कहीं भी आए ना तो ये वाला पॉइंट तो आएगा ही आएगा, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, प्रॉफिट प्लानिंग, क्योंकि कोई भी बिना आप प्रॉफिट के, बिना किसी के आप सर्वाइव नहीं कर सकते। लॉन्ग टाइम के आप थोड़ा शॉर्ट टाइम भी नहीं कर सकते, लॉन्ग टाइम तो बहुत दूर की बात है। कैश मैनेजमेंट, कितना आपको वर्किंग कैपिटल नेसेसिटी है, ठीक है। अगर आपके पास पैसा है बैंक में, अभी चाहिए, छुट्टी है बैंक की, कुछ प्रोडक्शन हो पाएगा नहीं, तो कितना पैसा आपके पास होना चाहिए ऑफिस में जो रेगुलर ट्रांजैक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है। मुझे किसी को लेबर को भेजना है तो उसको हाथ में पैसा चाहिए, तो वर्किंग कैपिटल उसको कितनी चाहिए, क्योंकि मेरा कैपिटल स्ट्रक्चरिंग कैसा होना चाहिए, कितनी मैं इक्विटी लूँ, कितनी मैं डेट लूँ, कितनी मैं प्रेफरेंस शेयर्स लूँ, किस प्रपोर्शन में लूँ, उसके नुकसान क्या है, उसके फ़ायदे क्या हैं, कितना इंटरेस्ट पे लूँ, ये सब काम एक मैनेजर देखता है जो Finance का बंदा, Finance के ही लोग मैनेजर बनेंगे, Finance मैनेजर, उसका मैनेजर से हम लीडर कह देते हैं, वो टीम का लीडर हो गया। तो ऐसी जो Finance को हैंडल कर रहा है, जो Finance को देख रहा है, उसको एलोकेशंस वगैरह सब चीज़ देख रहा है, तो Finance मैनेजर हो गया वो। तो उसके ये ये काम होते हैं। और भी होते हैं, ये कुछ मैंने शॉर्ट में लिखे हैं आपके लिए कि ये है होते हैं। तो ये आपके लिए थोड़ा ब्रीफ इंट्रोडक्शन है, आपको पता चल गया होगा। और जो अपनी थोड़ा Accounts और Finance में थोड़ा कंफ्यूज हैं क्या लाइन लें, ऐसा होता है, ये चीज़ है। अब आप देखिए आपके लिए कौन सा ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको थोड़ा एनालाइज करना आना अच्छा लगता है तो आप Finance में जाएँ। अगर सिंपल नहीं, ऑफिस में बैठ कर रिकॉर्डिंग अच्छी लगती है या देख लिया, ट्रांजेक्शन देख ली। Finance का काम ईजी नहीं है, ट्रांजेक्शन देखनी, प्रॉपर डेट भी होनी चाहिए, अगर कब पैसा है नहीं है कहाँ है, मैं कोई फील्ड ईजी कोई फील्ड हार्ड नहीं कह रही। ये difference है Accounts क्या है और Finance क्या है। इस वीडियो में आपके लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे Finance मैनेजमेंट, जिसे हमने अभी पढ़ा कि वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन वो लेता है, हमने कहा कि वो वहाँ से फंड लेता है, इक्विटी प्रेफरेंस वो कहाँ कहाँ लगाता है, इन्वेस्टमेंट करता होगा, डिसीजन लेता होगा, फाइनेंशियल डिसीजन लेता होगा, वो बाकी की चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो के लिए आपको इतना ही, thank you.